Welcome to all of. मैं कृष्ण दत्त आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल और आपके अपने application physics by Krishna Dutt Kashyap में। तो डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप सभी को पता होगा, हमारी ये सीरीज चल रही थी सेकंड ईयर की, और बीएससी सेकंड ईयर और सेकंड semester में ये हमारी सीरीज है इलेक्ट्रॉनिक्स की, और इसमें एक महत्वपूर्ण टॉपिक है H parameters, hybrid parameter. तो इससे बात करते हैं, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका वेटेज कितना रहने वाला है एग्जाम में, तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे अच्छे तरीके से। एक बार जल्दी जल्दी से बताओ, मेरी वॉइस और डिस्प्ले क्लियर आ रही है आप सभी को? और फिर ये आपका h parameter क्वेश्चन जो है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसे हिंदी में बोलते हैं संकर प्राचल, संकर प्राचल। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि बीएससी के साथ साथ आपका एमएससी में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो h parameter से रिलेटेड सारे कंडीशंस करेंगे, सारे क्वेश्चनों को करेंगे, ठीक है भाई। तो h parameter का क्वेश्चन कैसे कैसे आता है वे सारी चीज़ें भी हम इस बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है भाई। तो क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है उस चीज़ को भी देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले इस लेक्चर में हम क्या क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे पहले उसके बारे में जान लेते हैं अच्छे तरीके से। एक बार जल्दी से बताओ, मेरी वॉइस और डिस्प्ले क्लियर आ रही है सभी को? ये आपका काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि आपका बीएससी के साथ साथ ये एमएससी में पूछा जाता है। तो क्वेश्चन पूछे जाने का तरीका क्या है, चलो क्वेश्चन पूछे जाने का क्या मैं एक साथ ही आपको वो बता देता हूँ। सबसे पहले हम Hybrid पैरामीटर्स के बारे में पढ़ेंगे, Hybrid पैरामीटर्स क्या होगा, और इस एक वीडियो में आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। h parameter क्या रहेगा, फिर हम पढ़ेंगे कि कैसे कैसे फाइंड करेंगे h parameter को। फाइंड एच, मैं शॉर्टकट में भी लिख देता हूँ, स्मॉल एच भी लिखा जा सकता है, h पैरामीटर्स ऐसे भी लिखा हुआ आ सकता है, ठीक है। इसके बाद इसके बाद आ, हम देखेंगे कि h parameter इनपुट, इसमें input impedance, input impedance H parameter की हेल्प से इनपुट इंपिडेंस निकाल लेंगे, करंट गेन निकाल लेंगे और वोल्टेज गेन निकाल लेंगे, वोल्टेज गेन निकाल लेंगे, ठीक है। और क्या क्या देखेंगे इसमें हम, इसमें देखेंगे कि H parameter, H parameter H parameter equivalent equivalent circuit देखेंगे। तो ये सारी चीजें हम इसमें, और h parameter की h parameter की h parameter के केस देखेंगे सीई के लिए, कॉमन एमीटर के लिए, कॉमन बेस के लिए और कॉमन कलेक्टर के लिए। किसमें? इनपुट इंपिडेंस में, इनपुट इंपिडेंस में, करंट गेन में और वोल्टेज गेन में। ये सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं, वोल्टेज गेन में और करंट गेन में और वोल्टेज गेन में। ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है भैया आपका, ठीक है, ये आपका काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है। Sneha good evening sir, good evening जी, गुड इवनिंग। ठीक है, अब मैं इसे हिंदी में आपको बता देता हूँ क्योंकि हमारा जो ये लेक्चर है बायलैंग्वेज रहने वाला है, ठीक है, यानी कि दोनों मीडियम में कोई दिक्कत समस्या न रहने की। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे संकर प्राचल को, संकर प्राचल को डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम मतलब कैसे निकालते हैं h parameter को, संकर प्राचलों का निकालना, फिर वो बताऊंगा आपको, प्राचलों का निकालना, ठीक है भाई। फिर इसके बाद निवेशी प्रतिबाधा, निवेशी प्रतिबाधा, धारा लाभ, ठीक है, और इसके बाद तथा वोल्टेज लाभ, लाभ, ये चीजें भी हम मतलब इससे निकालेंगे। और इसका एच संकर प्राचल का, प्राचल का, प्राचल का तुल्य परिपथ, तुल्य परिपथ बताएंगे इसमें हम। और h parameter की हेल्प से ये common emitter, common base, common collector के लिए इनपुट इंपिडेंस, करंट गेन और वोल्टेज गेन निकालेंगे। तो सबसे पहले आज हम डिस्कस करते हैं h parameter के बारे में। एक बार ये सभी टॉपिक ऐसे नॉर्मली नोट कर लो, फिर हम देखते हैं आगे, ठीक है। h parameter क्या होता है और कैसे कैसे इसे हम पढ़ते हैं, ठीक है भाई।
ठीक है, तो सबसे पहले आज हम डिस्कस करते हैं बहुत बढ़िया तरीके से h parameter के बारे में। h parameter होता क्या है और इसे h parameter ही क्यों बोला जाता है, ये सारी चीज़ें हम इसमें अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले h parameter मतलब शॉर्टकट में भी ऐसा भी लिखा हुआ आ सकता है। h parameter की फुल फॉर्म क्या होती है पहले तो ये समझ लो। ये h parameter है। h parameter की अगर मैं कहूँ आपसे इसकी फुल फॉर्म होती है Hybrid, Hybrid parameter, यानी कि ये संकर प्राचल होता है। अब हाइब्रिड का मतलब क्या होता है, अगर आपने बहुत बार ये नाम सुना भी होगा कि हाइब्रिड का टमाटर आ गया या क्या आ गया, तो हाइब्रिड का मीन्स होता है, हाइब्रिड का क्या मतलब होता है, हाइब्रिड का मीन्स होता है मिक्स। क्या होता है? मिक्स, यानी कि मिश्रित। हाइब्रिड का क्या मतलब होता है? मिश्रित। ठीक है भाई, तो h parameter क्या होता है, एक मिक्स पैरामीटर होता है। अब मिक्स हमने क्यों कहा, मिक्स हमने इस वजह से कहा क्योंकि इसमें दो तरीके की डायमेंशन पाई जाती है। कितने तरीके की डायमेंशन पाई जाती है? डायमेंशन कितने तरीके की पाई जाती है? दो तरीके की। अब डायमेंशन का मतलब यहाँ पे क्या है कि कुछ की तो डायमेंशन, कुछ की तो यूनिट होगी और कुछ की यूनिट नहीं होगी। ठीक है, तो मिक्स क्यों कहा, क्योंकि इसमें से कुछ की तो डायमेंशन होगी, यानी कि कुछ का तो मात्रक होगा और कुछ की, कुछ कैसे रहेंगे, डायमेंशनलेस। कुछ कैसे रहने वाले हैं, डायमेंशनलेस। यानी कि डायमेंशन का मतलब हो गया यहाँ पे क्या, इसका मतलब हो गया अगर मैं कह रहा हूँ डायमेंशन तो इनका मात्रक है, यानी कि इसकी यूनिट है। क्या है भैया, इसकी यूनिट है, यूनिट या मात्रक है। अगर मैं डायमेंशन कह रहा हूं कि ये डायमेंशन रखते हैं, और अगर मैं ये कह रहा हूं कि ये डायमेंशन लेस है, तो इसका मतलब है इनकी कोई भी यूनिट नहीं होती। यूनिट यानी कि यूनिट को इंग्लिश में बोलते हैं मात्रक, वो नहीं होता, यानी कि कैसे होते हैं, विमाहीन होते हैं। ये बात क्लियर हुई सभी को? ठीक है, यानी कि कुछ की तो विमा होगी, विमा का मतलब है कुछ का तो मात्रक होगा और कुछ का मात्रक नहीं होगा। तो इस वजह से ही इसे क्या कहा जाता है, ऐसे पैरामीटर्स जो कैसे होते हैं, मिक्स होते हैं, मिक्स। अब मिक्स क्या होगा, कुछ की तो डायमेंशन होगी, कुछ की डायमेंशन नहीं होगी, यानी कि कुछ की तो विमा होगी इनमें से, कुछ की डायमेंशन नहीं होगी। अब मैं अगर आपसे कहने लगूं h parameter होते कौन कौन से हैं, तो मैं कहने लगूं H one one, H one two, H two one और एच टू टू। ये इन्हें हम क्या कहते हैं, ये हमारे चार होते हैं, ये ही पैरामीटर्स हैं। ये क्या है हमारे सभी h parameters.
H parameters, ठीक है जी। तो आपके माइंड में एक बात आई होगी, दोबारा से एक बार समझ लो। h parameter की फुल फॉर्म होती है Hybrid parameter, और Hybrid parameter का मतलब होता है मिक्स। अब मिक्स क्या होती है, यानी कि कुछ की तो डायमेंशन इसमें से, इन चारों में से एक दो तीन चार, कुछ की तो डायमेंशन होगी, कुछ की तो इसमें से यूनिट होगी इन चारों में से, कुछ की नहीं होगी। तो चलो मैं बता देता हूँ किन की तो होगी डायमेंशन, किसकी यूनिट होगी और किसके मात्रक नहीं होगा, ठीक है। ये वाली चीज बता देता हूँ। अगर मैं आपसे कहने लगूँ, अगर इन h parameter में से मैं आपको कहने लगूँ कि एच वन वन और एच टू टू, याद करने का तरीका यह है कि ग्यारह का टेबल है ये, ठीक है। तो इसकी तो डायमेंशन होती है, इन दोनों की तो वीमा होती है, यानी कि मात्रक होता है, इसकी तो मात्रक वीमा रहेगी, रहने वाली है। लेकिन ये जो है हमारे एच वन टू और एच टू वन, ये कैसे होते हैं, डायमेंशन लेस होते हैं। कैसे होते हैं, डायमेंशन लेस होते हैं, यानी कि वीमाहीन होते हैं। अभी मैं आपको बता दूंगा कि वीमाहीन क्यों रहेंगे ये, इनका कोई मात्रक क्यों नहीं है, और हम कैसे कैसे पता लगाते हैं कि किन के मात्रक हो गए और किसके मात्रक नहीं हो गए। एक बार जल्दी से कमेंट करके बताओ, क्या मेरी बात यहाँ तक समझ में आई आप सभी को? जल्दी जल्दी से बताओ एक बार, दोबारा एक बार रिपीट कर देता हूँ। h parameter की फुल फॉर्म है Hybrid parameter, इसका क्या मतलब है, मिक्स पैरामीटर। अब मिक्स का क्या मतलब है कि इन ये h parameter कितने टाइप के होते हैं, चार। इन चार में से दो की तो डायमेंशन होगी, दो का तो मात्रक होगा, लेकिन दो का डायमेंशन नहीं होगी, ठीक है। H one one H two two की तो डायमेंशन होगी, एच वन टू और एच टू की डायमेंशन नहीं होगी। तो अब मैं आपको निकाल के भी दिखाऊंगा कि किस प्रकार से निकालते हैं। एक बार यहाँ तक का नोट करो और जल्दी से बताओ, कोई दिक्कत समस्या तो ना है किसी को भी, ठीक है। ठीक है, बहुत बढ़िया, चलो आगे बढ़ते हैं। अगर मैं आपसे कहने लगूं h parameter से हम क्या कर सकते हैं, h parameter से हम क्या कर सकते हैं, तो मैं आपसे बता लगूं h parameter से हम two port, two port linear circuit का, टू पोर्ट लीनियर सर्किट का क्या कर सकते हैं, बिहेवियर फाइंड कर सकते हैं कि वो कैसा बिहेवियर करता है, बिहेवियर बता सकते हैं, ठीक है जी। क्या बता सकते हैं, बिहेवियर बता सकते हो टू पोर्ट लीनियर सर्किट। और टू पोर्ट लीनियर सर्किट का मतलब होता है द्विपतन रैखिक परिपथ का व्यवहार बता सकते हैं। अब ये टू पोर्ट लीनियर सर्किट होता कैसा है देखियो अब ध्यान से। रैखिक परिपथ का व्यवहार बताने के काम में आता है ये। अब ये कैसा होता है सर्किट, उस चीज को देख लो एक बार ध्यान से। अगर मैंने आपसे कहा कुछ इस तरीके का सर्किट है हमारे पास में, तो इसमें एक तो ये इस तरीके का टू पोर्ट लीनियर सर्किट कुछ देखने में कुछ इस तरीके का होता है, इसमें दो ही इनपुट होते हैं और दो ही कैसे होते हैं, आउटपुट होते हैं, कुछ इस तरीके का, ठीक है। अब अगर आप अच्छे तरीके से देखोगे, ठीक है, आप अच्छे तरीके से देखोगे तो इसमें देखो भाई कुछ इस तरीके का देखने में सर्किट होता है ये। इसमें क्या होता है, दो तो हमारे पास होते हैं, कैसे, दो तो इसमें इनपुट होते हैं, ये वाला ये वाला भी हमारा इनपुट होते हैं, ये दोनों तो इनपुट का काम कर रहे हैं, दो ये आउटपुट का काम कर रहे हैं, ठीक है। और ये बीच में क्या है हमारे पास, टू पोर्ट लीनियर सर्किट है। एक बार जल्दी जल्दी से बताओ यहाँ तक क्लियर है क्या सभी को? चलो अगर मैं आपसे कहने लगूँ इसमें करंट फ्लो करते हैं यहाँ से, तो ये तो होगी हमारी I one, ये ऊपरले वाला पॉजिटिव निचले वाला नेगेटिव, और ये क्या हो गया हमारा we one, ठीक है। ऐसे ही इस वाले में हमारा क्या होता है यहाँ पे we to, ऊपरले वाला पॉजिटिव निचले वाला नेगेटिव। और देखो अगर इस वाले पहले वाले वोल्टेज से करंट की डायरेक्शन इधर ना है तो सेकंड वाले वोल्टेज से करंट की डायरेक्शन इधर ना होगी, क्योंकि अपोज करती है दोनों। ये आई टू। अब मैं आपको बताता हूँ इसे I one को यहाँ पे क्या कहते हैं। I one को बोलते हैं यहाँ पे इनपुट करंट, क्या बोलते हैं, इनपुट करंट। और वी वन को बोलते हैं यहाँ पे इनपुट वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज, ठीक है। और ये क्या है हमारे पास, लीनियर सर्किट, लीनियर सर्किट, ठीक है जी। अब मैं अगर आपसे कहने लगूं यहाँ पे ये आई टू क्या है भैया, तो ये आई टू है हमारा आउटपुट, आउटपुट करंट।
और V2 क्या है यहाँ पे, आउटपुट वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज, कुछ इस तरीके से हमारा। क्या आप सभी को डायग्राम समझ में आया? जल्दी से बताओ, क्या आप आसान तरीके से डायग्राम को बना बता दोगे? जल्दी बताओ भाई। ठीक है भाई, जल्दी जल्दी से बताओ, यहाँ तक क्लियर है सभी को? बहुत बढ़िया। तो ये हमारे पास लीनियर सर्किट है। अब मैंने आपको बताया था कि भाई एच वन वन की, एच वन वन की और एच टू टू की, एच टू टू की इनकी डायमेंशन होती है, पर डायमेंशन अभी चलो ये छोड़ो, अभी पहले ये देख लेते हैं, बाद में फिर बाद में देखेंगे इस चीज़ को। पहले ये बताओ, यहाँ तक की बात क्लियर आई सभी को? बढ़िया। अगर मैं कहता हूँ इसकी लीनियर सर्किट की मतलब वो क्या इक्वेशन क्या होती है, तो ध्यान देना मेरी बात पे, इक्वेशन कैसा फाइंड आउट करते हैं। इक्वेशन को लिखने का तरीका है मैट्रिक्स फॉर्म। क्या तरीका है भैया? Matrix form. जल्दी जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ मैट्रिक्स फॉर्म क्या क्या होती है आपकी। मैट्रिक्स फॉर्म होती है, ध्यान देना भाई, H one one, H one two, H two one और एच टू टू। सबसे पहले ऐसा लिख देना, फिर इसके बाद बीच में प्लस का निशान लगा देना, यहाँ पे आ जाएगा वी वन और यहाँ पे आ जाएगा आई टू। तो ध्यान देना यहाँ पे I one, यहाँ पे भी क्या आएगा I one, और यहाँ पे भी क्या आएगा वी टू, और यहाँ पे भी क्या आएगा वी टू. क्या ये इक्वेशन याद करने का तरीका समझ में आया सभी को? एक बार नोट करो और जल्दी से बताओ, क्या सभी को यहाँ तक तरीका समझ में आया? क्या क्या इक्वेशन बनाई हमारी, ये दोनों इक्वेशन बनानी आ गई। तो अगर जैसे ये दोनों इक्वेशन है ना, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण इक्वेशन है। अगर ये इक्वेशन आपने अच्छे से याद ना करी तो मान के चलो कि पूरा ये टॉपिक आपका याद नहीं हो पाएगा अच्छे से। अगर ये दो इक्वेशन आपने याद कर ली तो पूरा का पूरा टॉपिक तुम्हें समझ में आने वाला अच्छे से। ठीक है, ये दोनों इक्वेशन याद हो जाएगी, बहुत बढ़िया। अब थोड़ा सा ध्यान से देखो, इसमें से हमें कुछ पैरामीटर्स दिखाई दे रहे हैं, जैसे H one one, H one two, H two one, H two two. ठीक है, अब इसमें से मैं आपको बता दूं कि एच वन वन की, एच वन वन की डायमेंशन जो होती है, जो यूनिट होती है, वो क्या होती है, ओम होती है।
एच टू टू की कितनी होती है? माहो या ओम इनवर्स। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं अभी बताने वाला हूं मैं आपको, अभी आपको बताने वाला हूं जस्ट इसके तुरंत बाद ही। और एच वन टू और एच टू वन की कोई डायमेंशन नहीं होती, नो डायमेंशन, कोई भी विमा नहीं होगी इनकी, यानी कि जब विमा नहीं है तो मात्रक भी नहीं होगा यहाँ पर, नो डायमेंशन, यानी कि इसे बोलते हैं डायमेंशन लेस, विमाहीन, डायमेंशन लेस, विमाहीन। अभी मैं निकाल के भी दिखाऊंगा कि मैंने ऐसा क्यों बताया। अभी फिलहाल आपको ये दो इक्वेशन अच्छे तरीके से याद होनी चाहिए, लर्न बहुत अच्छे तरीके से, मोस्ट इंपोर्टेंट इक्वेशन, इन्हीं से ही हमारा सारा काम होने वाला है। सर ये फिक्स रहता है कि लेफ्ट साइड दोनों पॉजिटिव और right side one negative one positive, कहाँ है? अच्छा अच्छा अच्छा, सॉरी सॉरी, एक पॉजिटिव है यहाँ पे, एक नेगेटिव है ये वाला, ठीक है, ये नेगेटिव है, गलती से लिखा गया होगा, ठीक है भाई। अब क्लियर है यहाँ तक? जल्दी से बताओ ये वाली स्लाइड सबको समझ में आई? आगे चलूं, एक बार यहाँ तक का नोट कर लो। अभी मैं जैसे ये ये डायमेंशन बताई है, ये सारी डायमेंशन अभी हम निकाल के भी दिखाएंगे अच्छे तरीके से। अभी बस आपको इंट्रोडक्शन समझना था h parameter का, तो एक बार इंट्रोडक्शन बता देता हूं मैं दोबारा से भी, दोबारा से भी इंट्रोडक्शन बता देता हूं। देखो सबसे पहले h parameter होता क्या है, तो h parameter हमारा मिक्स पैरामीटर होता है। अब h parameter होते कितने, एक दो तीन चार, इन्हीं चार को क्या बोलते हैं, h parameter. अब इन इन्हें मिक्स इस वजह से कहा जाता है क्योंकि कुछ की तो डायमेंशन होगी, कुछ की तो विमा होगी और कुछ की विमा नहीं होगी। जैसे एच वन वन और एच टू टू की तो डायमेंशन होगी, विमा होगी, लेकिन इसकी H one two H two one की डायमेंशन लेस होगा, विमाहीन होगा, ठीक है भाई। इसके बाद मैंने आपको बताया कि h parameter की h parameter की हेल्प से हम टू पोर्ट लीनियर सर्किट का बिहेवियर देख सकते हैं। h parameter की हेल्प से क्या कर सकते हैं, टू पोर्ट लीनियर सर्किट का बिहेवियर देख सकते हैं। और टू पोर्ट लीनियर सर्किट कैसा होता है, कुछ इस तरीके का होता है। इसमें एक वी वन वोल्टेज होता है, ये मतलब इनपुट करंट होता है और इनपुट वोल्टेज होता है, और इधर आउटपुट करंट और आउटपुट वोल्टेज होता है। और इसकी दोनों दो इक्वेशन ये आती है। अब इन दोनों इक्वेशन की हेल्प से हम ये चार चीज बताएंगे अच्छे तरीके से कि भैया एच वन वन की डायमेंशन ओम क्यों रही, एच टू टू की डायमेंशन महो या ओम इनवर्स क्यों रही, और H one two H two one की डायमेंशन ऐसे क्यों नहीं रही, ठीक है। हम ये चीज डिस्कस करेंगे। चलो एक बार आपको ये वाली सारी बात यहाँ तक क्लियर होगी होगी, ठीक है, ये वाली आपको बात क्लियर होगी होगी अच्छे से, ठीक है भाई। एक बार जल्दी जल्दी से बताओ क्या ये वाली बात क्लियर होगी तुम्हें?
है भाई, ये वाली बात क्लियर होती जा रही है सारी? जल्दी जल्दी से बताओ, यहाँ तक क्लियर है सभी को? चलो आगे बढ़ते हैं। अगर मैं आपसे कहता हूँ determine the determine the determine the H parameters, यानी कि h parameter का निर्धारण कैसे करेंगे, यानी कि अभी मैंने इनकी मोह ये ये सब चीजें क्यों बताई थी आपको। एच प्राचल का, एच प्राचल का निर्धारण निर्धारण। तो जल्दी से एक सर्किट बनाएंगे बहुत सुंदर सा और इस चीज को अच्छे से देखेंगे भाई। चलो अगर मैं आपसे कहूँ एक सर्किट और बना लो, कुछ एक सर्किट बना लो कुछ इस तरीके का h पैरामीटर्स का ही। देखो भाई इसमें एक इनपुट तो यानी कि दो इनपुट और दो क्या रखेंगे इसमें, आउटपुट। इसमें पहला केस बहुत अच्छे तरीके से याद रखना भी तुम्हें। पहला केस क्या है, पहले केस में हम क्या करते हैं, पहले केस में एक चीज को सॉर्ट करते हैं। क्या करते हैं, यस सर क्लियर है, बहुत बढ़िया। सॉर्ट करेंगे तो सॉर्ट कैसे करते हैं, देखो भाई, तो मैंने आपको क्या बताया था, ये वाला यहाँ पर जो होता है ये कुछ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे क्या होता था हमारा, कुछ इस तरीके से होता था। और इस बार आपको एक चेंज देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्या चेंज देखने को मिलेगा, इधर से V1 तो देंगे और ये I1 भी देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारा V1 था ना, ये वाला, ये हमारा पॉजिटिव था और ये हमारा नेगेटिव था। तो इसमें से ये वाले सिग्नल को अब की बार ये वाले को क्या कर देंगे, इस वाले को क्या कर देंगे, यहाँ पर जो हमारा था ये V2, इसे क्या कर देंगे, यहाँ पर लिख देंगे, इसे कर दिया हमने शॉर्ट, शॉर्ट कर दिया। शॉर्ट करने का मतलब है, शॉर्ट करने का मतलब है V2 की वैल्यू को जीरो कर दिया, V2 की वैल्यू जीरो कर दी। अब थोड़ा सा ध्यान से समझिए मेरी बात को। और ये क्या है हमारा लीनियर सर्किट।
ये हमारा क्या है, लीनियर सर्किट, ठीक है। अब अगर मैं आपसे कहने लगूं, जैसे ये शॉर्ट हो गया है, जल्दी से एक बार यहाँ तक बताओ, कोई किसी को दिक्कत समस्या तो ना हो रही है, ठीक है। और इधर ना करंट कौन सी फ्लो होती है इसमें, आई टू। ये बस ये शॉर्ट हुआ है तो इसकी वैल्यू को मैंने we to को जीरो रखा। हमारी इक्वेशन क्या क्या थी जल्दी जल्दी से बताओ। इक्वेशन थी हमारी V one is equal to H one one I one plus H two two V two, H one two, H one two V two, और यहाँ पे क्या था, आई क्या थी हमारी यहाँ पे, आई टू is equal to क्या थी हमारी यहाँ, I one, I one is equal to, एक बार चेक कर लो क्या इक्वेशन थी हमारी, I two H one one I one, और यहाँ पे क्या थी हमारी, I two is equal to H two one I one plus H two two V two. ये इक्वेशन थी हमारी। इसे मैंने कह दिया इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इसे कह दिया इक्वेशन नंबर सेकंड। यही तो थी h parameter इक्वेशन, जल्दी से बताओ। तो अब मैं क्या काम करता हूँ, यहाँ से केस फर्स्ट लेता हूँ, केस फर्स्ट लेता हूँ। केस फर्स्ट में क्या काम करता हूँ, बाई इक्वेशन फर्स्ट में इक्वेशन फर्स्ट ले लेता हूँ। V one is equal to H one one I one plus H one two V two. इसमें क्या करता हूँ, वी टू बराबर जीरो रख देता हूँ, वी टू बराबर जीरो रख देता हूँ। तो जैसे वी टू रखूँगा, जल्दी से बताओ यहाँ पे वी वन की वैल्यू कितनी आ गई, H one one I one plus H one two multiply zero, ये हमारी बनी है, ठीक है। अब इसे अगर आप सोल्व करके देखोगे, इसे आप सोल्व करके देखोगे तो V one is equal to कितना हो रहा होगा, H one one I one इतना बनना होगा। और ये वाली टर्म्स कैसी बननी होगी यहाँ पे, जीरो। तो इसका मतलब है आई वन की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, आई वन की वैल्यू आई, वो आई वन मतलब निकालो यहाँ से, एच वन वन की वैल्यू निकाल लो। एच वन वन की वैल्यू कितनी आएगी, V one upon I one. ये केस कब हुआ है, जब आप वी टू को कैसा रखा है हो, जीरो रखा है हो। तो आपकी एच वन वन की यहाँ से एक वो टर्म्स आ गई हमारे पास, एच वन वन की कौन सी टर्म्स निकल के आई है, एक ब्रैकेट टर्म्स आ गई। अब थोड़ा सा ध्यान से समझियो, ओम्स लॉ क्या कहता है, ओम्स लॉ क्या कहता है, ओम्स लॉ होता है R is equal to V upon I, R is equal to V upon I, यही तो होता है। अगर मैं कहूँ वी ऊपर है आई नीचे है और दोनों सेम है, तो ये क्या बन जाएगा, इनकी डायमेंशन क्या बन जाएगी, ओम बन जाएगी। तो अगर एक बार ध्यान से देखो, वी ऊपर है आई नीचे है और ये वन है ये भी वन है, तो एच वन वन की डायमेंशन कितनी बनी, जल्दी से बताओ। एच वन वन की डायमेंशन बनी V one upon I one, V two बराबर जीरो, और क्या बनी, इज इक्वल टू ओम। क्या बनी, ओम। इस वजह से मैंने आपको बताया था कि एच वन वन की डायमेंशन कितनी आएगी, जल्दी से बताओ, बताई थी ना, ओम आएगी। क्या आएगी, ओम। ओम को इस प्रकार से भी बता देते हैं। क्या आप सभी को केस फर्स्ट समझ में आ गया? जल्दी से एक बार थम करके बताओ, क्या आप सभी को केस फर्स्ट समझ में आ गया? फिर आगे चलते हैं। केस फर्स्ट यहाँ तक हमारा कंप्लीटली हो गया है, ठीक है भाई, केस फर्स्ट यहाँ तक बिल्कुल कंप्लीटली हो गया है। अब इसका केस सेकंड देखते हैं। केस सेकंड में क्या करेंगे, इक्वेशन सेकंड में we to की वैल्यू कैसे रख देंगे, जीरो रख देंगे। क्लियर है यहाँ तक का? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ, क्या आप सभी को यहाँ तक क्लियर आ गया समझ? एक बार थंब कर दो। चलो केस सेकंड में देखते हैं। केस सेकंड में, केस सेकंड क्या है? अभी केस सेकंड का यो केस फर्स्ट का यो एक काम करते हैं, फर्स्ट पार्ट कर लेते हैं। केस फर्स्ट का यो ए पार्ट है, ठीक है, ए पार्ट है, बी पार्ट ले लेते हैं। केस फर्स्ट का, केस फर्स्ट का बी पार्ट, बी पार्ट। अच्छा एक बात बताओ, ये h parameter इक्वेशन सेकंड वाले नंबर की क्या थी? एक बार चेकआउट ले लो इसका, क्या थी इक्वेशन? इक्वेशन थी सेकंड वाले नंबर की I two is equal to, I two is equal to क्या थी, H two one I one plus H two two, H two one I one plus H two two, H two two V two. तो मैंने क्या काम करा था जल्दी से बताओ, मैंने आपको बताया था कि we to की वैल्यू कैसे रख देनी है, जीरो रख देनी है। जैसे आप we to की वैल्यू जीरो रखते हो तो I two is equal to कितना आया यहाँ से, H two one I one plus H two two multiply zero. तो यहाँ से I two is equal to कितना आया, H two one multiply I one. तो यहाँ से एच टू वन की वैल्यू कितनी आ जाओगी जल्दी से देखो, I two upon I one, I two upon I one. अच्छा एक बात बताओ, क्या यो ओम्स लॉ फॉलो कर रहा है? क्योंकि हमें तो पता है ओम। अच्छा ये कब आया है आपका, जब we two is equal to कैसा आया है, जीरो। तो ये ओम्स लॉ फॉलो कर रहा है क्या भाई? ओम्स लॉ कहता है R is equal to V upon I, या तो ऊपर वी हो या नीचे, मतलब या उल्टा भी हो जब भी चल जाएगा, ऊपर वी होना चाहिए नीचे आई। लेकिन आप देख रहे हो यहाँ पे भी आई आ रहा, यहाँ पे भी आई आ रहा, ऊपर भी एम्पियर आएगा, आई का सर डायमेंशन रिपीट कर दीजिए। देखो एक बार ध्यान से समझो, यहाँ यहाँ से समझो डायमेंशन कैसा, ओम्स लॉ क्या कहता है? ओम्स लॉ कहता है ऊपरली साइड में वी आना चाहिए, निचली साइड में आई आना चाहिए। ये ओम का नियम तो है, आप टेंथ में पढ़ के आए हो, ट्वेल्थ में पढ़ के आए हो। अगर ऊपरली साइड में वी आ रहा, नीचे आई आ रहा, तो इसकी डायमेंशन यो क्या बन जाओगी, ओम बन जाएगा। इस वजह से वी ऊपर आ रहा, आई नीचे आ रहा, तो इसका पूरे को किसके इक्वल हो गए हो, ओम के। समझ में आ गई वाली बात? चलो आगे चलते हैं। अब ऐसे ही यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पर R is equal to V upon I आता तब ओम आता, लेकिन यहाँ पे क्या है, I two upon I one आ रहा, आई का एम्पियर आया, एम्पियर से एम्पियर और नीचे भी एम्पियर आया, कट गया, तो कोई भी डायमेंशन ही नहीं आई। तो एच टू टू की कैसी होती है, कोई भी डायमेंशन नहीं आती। तो इस वजह से हम कहते हैं एच टू टू वो H one is equal to I two upon I one, I two upon I one और V two is equal to zero is equal to dimension less, dimension less यानी कि विमाहीन, विमाहीन, इसकी कोई विमा नहीं आई। तो हमने यहाँ से कौन कौन सी चीजें दिखी, किस किस की विमा देखी अभी तक निकाल के, तो एक बार मैं यहाँ से पेन पे, पेन की हेल्प से आपको लिख के बता देता हूँ। तो एक हमने निकाल लिया अभी तक एच वन वन की कितनी आई है, ओम आई है, ओम। और एच टू वन की कितनी आई है, डायमेंशन लेस, कितनी आई है, डायमेंशन लेस, यानी कि कोई भी बीमा नहीं आई, क्योंकि ऊपरले वाले I one का भी आई टू का भी एम्पियर आया, निचले वाले I one का भी एम्पियर आया, तो डायमेंशन लेस विमाहीन। तो इन दो की तो निकाल ली, जल्दी से एक बार नोट करके बताओ और जल्दी से बताओ यहाँ तक की बात आपको कंप्लीट होगी तो ये वाली बा-, दो बात तो हमें क्लियर होगी। जल्दी से बताओ क्या यहाँ तक आपको समझ में आ गया अच्छे से? जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, चलो आगे चलते हैं। अब की बार केस सेकंड देखते हैं, कौन सा देखते हैं, केस सेकंड। अब कौन कौन सी की और निकाल ली है हमें, अभी हमने किस किस की निकाल ली, एच वन वन की निकाल ली और एच टू वन की निकाल ली। अब कौन कौन सा रह गया, एक तो रह गया एच वन टू और एक एच टू टू, इनकी निकालनी है, ठीक है। तो केस सेकंड, केस सेकंड का ए पार्ट, केस सेकंड का ए पार्ट। इस बार क्या करेंगे, इस बार ना, इस बार ना सर इन, इनपुट को, इनपुट, अ, करंट को ओपन कर देंगे। क्या कर देंगे, ओपन। उसमें तो शॉर्ट करा था, इसमें क्या करेंगे, ओपन कर देंगे भैया। जल्दी से बताओ, यहाँ तक जितना भी अभी तक बताया है आप सभी को क्लियर है यहाँ तक?
यानी कि आप ऐसे भी कह सकते हो कि इनपुट टर्मिनल को ओपन कर दो। केस सेकंड के पार्ट में इनपुट टर्मिनल को ओपन कर दो। इनपुट टर्मिनल ओपन करने का क्या मतलब है, थोड़ा एक बार डायग्राम से समझो, ठीक है भाई, डायग्राम से समझो। कुछ इस तरीके का हमारा डायग्राम था ये, कुछ इस तरीके का हमारा डायग्राम था भाई। तो बस इसमें थोड़ा सा चेंज क्या करना है, थोड़ा सा चेंज को समझ लो एक बार। थोड़ा सा चेंज ये करना है कि इधर ने जो हमारी करंट जा रही थी ना आई वन, आई वन, बस इसे ओपन कर देना, खोल देना है, बस ऐसी ऐसी खुला रखना है, ठीक है। यानी कि अब यो आई वन करंट बिल्कुल नहीं जाएगी, ठीक है। बस यहाँ पे ये हमारा वी वन है, ऐसा का ऐसे रखो इसे, ठीक है। लेकिन इधरले वाली करंट हमारी फ्लो होती रहती है आई टू, और इधरले साइड का ये जो वी, ये वी टू है, तो ये वाला जो है ना, ये यहाँ पे लिख देंगे कि ये कैसा हो गया, ओपन हो गया। निवेशी कैसा हो गया, इन, इनपुट टर्मिनल, इनपुट का मतलब निवेशी टर्मिनल का पहले वाला हिस्सा, ये वाला, ये ओपन है, खुला हुआ है। तो खुले हुए के केस में तो करंट फ्लो नहीं होती, लेकिन वोल्टेज रहता है, वोल्टेज तो अपनी जगह है ही है, लेकिन करंट फ्लो नहीं होती। तो इसका मतलब है आई वन की वैल्यू यहाँ पे क्या था, आई वन की वैल्यू को कैसा रखा हमने, जीरो करा है। जब भी आपसे कह देगा कि इनपुट टर्मिनल कैसा करा है, ओपन, तो इनपुट टर्मिनल ओपन होने का मतलब है, इनपुट टर्मिनल ओपन होने का मतलब है I one is equal to zero. अब I one is equal to zero में जो हमारी इक्वेशन बनी थी सबसे शुरुआत की, वी वन इज इक्वल टू क्या था, H one one I one plus H one two V two, ठीक है, और I two is equal to H two one I one plus H two two V two, ये इक्वेशन थी। अब क्या काम करो, आई, आई वन वी, इसे इक्वेशन फर्स्ट कह दी हमने और इसे इक्वेशन नंबर सेकंड कह दी। तो इक्वेशन फर्स्ट में by equation first, equation first में आई वन की वैल्यू को जीरो रख दो, ठीक है। आई वन की वैल्यू को कैसे रख दो, जीरो रख दो। H one one I one की यहाँ पे जीरो होगी plus H one two V two, तो यहाँ से ये पूरा सिस्टम जीरो हो गया। तो एच वन टू की वैल्यू कितनी आ गई, एच वन टू की वैल्यू आ गई V one upon V two, V one upon V two आ गई, ठीक है भाई। कैसे आ गई, V one upon V two, ये आ गई हमारी, ठीक है।
तो V one upon V two ये कब आया है आपका, ये कब आया है जब I one is equal to कैसा रखा आपने, जीरो। अच्छा एक बात बताओ मुझे जरा, ओम्स लॉ क्या कहता है? ओम्स लॉ कहता है, ओम्स लॉ कहता है कि R is equal to V upon I हो तभी आप ओम मान सकते हो। लेकिन यहाँ पे तो ऊपर वी वन है, नीचे क्या वी वन वी टू है। अगर वी वन की जो कोई भी वोल्ट रहा होगा, वोल्ट ऊपर रखा वोल्ट नीचे रखा, दोनों कट गए होंगे, तो ठीक है, ऊपर वोल्ट रहा होगा क्योंकि वी क्या होता है पोटेंशियल एक तरीके से, नीचे क्या यही पोटेंशियल, दोनों कट गए होंगे, तो डायमेंशन लेस आ गया। तो H one one H one two कैसा आ गया हमारा, एच वन टू को ऐसा लिख सकते हैं V one upon V two, क्योंकि हमारा केवल ओम्स लॉ तभी फॉलो होता है जब वी अपॉन आई आर हो, लेकिन यहाँ वी ऊपर वी है नीचे वी है, तो यहाँ पे हमारा ये कब हुआ है ऐसा केस जब V one is equal to zero, यानी कि ये कैसा आ रहा है डायमेंशन लेस, कैसा आ रहा है डायमेंशन लेस, यानी कि विमाहीन आ रहा है। कैसा आ रहा है विमाहीन, ठीक है। तो एच वन टू आ गया हमारे पास। अब हम इसी इसी सिस्टम मतलब अब की बार आई टू की वैल्यू किसमें रखी है जीरो, इक्वेशन फर्स्ट में अब करेंगे by equation by equation second, by equation second पे जाओगे। इक्वेशन सेकंड क्या दिखाई दे रही है हमें, I two is equal to दिखाई दे रही है H two one I one plus H two two V two. तो भैया इसमें क्या काम करो, किसकी वैल्यू जीरो रखनी है, I one is equal to zero रख दो, तो I two is equal to H two one multiply I one को जीरो रखा, यहाँ जीरो हो गया, plus H two two V two, तो ये पूरा सिस्टम जीरो बन गया। ये क्या आ गया पूरा जीरो, और ये क्या रह गया H two two V two. तो यहाँ से एच टू टू की वैल्यू बताओ कितनी आई, एच टू टू आया हमारा I two upon V two. ये कब हुआ ऐसा, जब हमने आई वन की वैल्यू कैसे रखी, जीरो रखी। तो एच टू टू का जो फंक्शन आया बन के मेरे पास में क्या आया, वो इस तरीके का आया। अच्छा एक बात बताओ जरा, जरा एक बार ध्यान से समझना, ओम्स लॉ कहता है कि R is equal to V upon I हो जा, वी अपॉन आई आ जा तो क्या लिखना तुम्हें, उसकी डायमेंशन ओम लिखनी है। लेकिन अगर बाय द वे उल्टा हो गया, आई ऊपर चला गया आपकी बार और वी नीचे चला गया, तो ये ओम का क्या बन जाओगा, ओम इनवर्स। क्या बन जाओगा, ओम इनवर्स। या उल्टा ऐसा कर भी तो लिख सकते हो, ओम का उल्टा क्या होता, महो। क्या होता, महो। तो वही केस यहाँ पे नहीं बनना, देखो आई ऊपर आ रहा, वी टू नीचे आ रहा, तो यहाँ पे यो H two two is equal to I two upon V two, I two upon V two, और यहाँ पे I one is equal to zero, ये क्या आ जाओगा आपका, या तो आ जाएगा ओम इनवर्स क्योंकि उल्टा हो रहा है, या फिर आ जाएगा महो। तो इसका मतलब हो गया यहाँ से हमें दो बात पक्की पता लग गई। कौन सी बात पक्की पता लग गई भैया, कि यहाँ से हमने किस किस की डायमेंशन निकाल ली, जल्दी से बताओ, यहाँ से हमने किस किस की डायमेंशन निकाली, इसकी डायमेंशन निकाली, एक तो एच वन टू की, एच वन टू की क्या ही है डायमेंशन लेस।
एच वन टू की क्या आई है? डायमेंशन लेस। और एच टू टू की कितनी आई है? ओम या ओम या ओम इनवर्स या महो <coughs> या महो। तो इसका मतलब है, इसका मतलब है भैया कि चार में से दो चीज़ों की तो डायमेंशन होती है और दो चीज़ों की डायमेंशन नहीं होती। जिसकी एक की होती है उसे तो हम कहते हैं क्या? ओम। दू, जो दूसरे वाले की होती है उसे कहते हैं ओम इनवर्स या महो। और दो वाले की बाकी बची हुई दो की क्या कहते हैं? डायमेंशन लेस। तो इस प्रकार से हमने देखा कि चार h parameter में से दो की तो डायमेंशन होती है, दो की नहीं होती है। इस वजह से ना मिक्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है? मिक्स बोला जाता है। क्या आपको यहाँ तक की बात समझ में आई? बिल्कुल बढ़िया, एकदम सही बता रहे हो, एकदम एकदम सही बता रहे हो। जल्दी से बताओ यहाँ तक कोई दिक्कत समस्या तो ना किसी को भी? फिर मैं आगे चलता हूँ। ये आज h parameter का कंसेप्ट हम खत्म कर देंगे, ठीक है। फिर h parameter का आज कंसेप्ट खत्म कर देंगे। यहाँ तक क्लियर हो गया? चलो, ये तो सभी था h parameter का। अब एक अलग से क्वेश्चन आ जाता है इसका। यस सर, बढ़िया से समझ आ गया, बढ़िया, ठीक है। अब एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ही मतलब इसका अलग से या तो इसी के साथ पूछ लिया जाता है या क्वेश्चन ही पूछ लिया जाता है। तो क्वेश्चन क्या कहता है इस क्वेश्चन है analyse, analyse a linear two port, two port circuit, two port circuit in terms of, in terms of, in terms in या in terms of, sorry, terms of hybrid, hybrid parameters, hybrid parameters, और इसमें हमें डिटरमाइन करना, that is to determine, determine, determine. सबसे पहले इसमें निकालना हमें इनपुट इम्पिडेंस, इनपुट इम्पिडेंस, दूसरा निकालना है इसमें हमने, अ, करंट गेन, और तीसरा निकालना है इसमें हमें वोल्टेज गेन, वोल्टेज गेन, ठीक है। क्वेश्चन और कैसे कोई पूछा जाता है, हिंदी में भी लिख देता हूँ मैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी है। एक रैखिक द्विपतन, द्विपतन परिपथ, परिपथ का Hybrid, Hybrid प्राचलों के पदों में पदों में विश्लेषण विश्लेषण कीजिए विश्लेषण कीजिए। यानी कि कहने का मतलब है इसका हमें निकालना क्या, निवेशी प्रतिरोध निकालना है, निवेशी प्रतिरोध, और फिर निकालना है धारा लाभ, और फिर निकालना है इसका वोल्टेज लाभ, वोल्टेज लाभ ये निकालना है। ठीक है भाई, ये क्वेश्चन है या इसी क्वेश्चन के साथ ऐड कर लो या ऐसे ही, ठीक है, ये क्वेश्चन है। अब इसे सोल्व करेंगे, जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कोई दिक्कत समस्या तो ना आई है तक किसी को भी। ठीक है, तो चलो करते हैं इसे सोल्व। इसे करने के लिए सबसे पहले एक सर्किट बना लेते हैं भैया। क्या कर लेते हैं, एक सर्किट बना लेते हैं, अच्छा सा एक सर्किट बना लेते हैं। सर्किट बना लिया, ये रहा, ठीक है जी। और सर्किट बना लिया जब हमने, बिल्कुल जैसा पहला बनाया था ऐसे ही बनेगा, ठीक है। ठीक है, जैसे ये हमारे पास कोई लीनियर सर्किट बना लो इसे, ठीक है, वही सेम टू सेम, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये V1, इधरली साइड में I1, ये V2, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, इधरली साइड में I2। ये डायग्राम तो आप सभी को बनाना अच्छे से आता होगा, जल्दी से बताओ कोई दिक्कत समस्या तो ना किसी को भी। बस इस डायग्राम में एक चीज और एक्स्ट्रा आ जाएगी, बस आउटपुट में एक लोड रेजिस्टेंस भी आ जाएगा, इसे बोलते हैं लोड रेजिस्टेंस, इसे रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल आर एल से, ठीक है। तो इसकी आर एल की मुझे बाद में जरूरत पड़ेगी, इस वजह से मैंने यहाँ पे रख लिया है, ठीक है। इसके लिए इक्वेशन क्या क्या थी जल्दी से बताओ, इक्वेशन क्या क्या थी। इक्वेशन थी हमारी V one is equal to H one one I one plus H one two V two, और यहाँ पे क्या था I two is equal to H two one I one plus H two two V two. ये इक्वेशन थी, इन इक्वेशन की मुझे बहुत जरूरत पड़ने वाली है, नेक्स्ट पेज पे ये लेने वाले हैं इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड। जल्दी से बताओ यहाँ तक का सभी को क्लियर है भैया? जल्दी से बताओ यहाँ तक का सभी को क्लियर है? ठीक है, अब मैं इसका सबसे पहला निकाल के दिखाता हूँ आपको इनपुट इंपिडेंस। पहले ये निकाल लेंगे, फिर करंट गेन निकाल लेंगे, फिर वोल्टेज गेन निकाल लेंगे, और फिर मैं इनके बारे में बताऊंगा ये होते क्या क्या हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो सबसे पहले हम हेडिंग लिखते हैं कौन सी, input, input impedance, input impedance इसे हम बोलते हैं निवेशी, निवेशी प्रतिबाधा, निवेशी प्रतिबाधा बोलते हैं इसे। ठीक है भाई, तो एक बार ध्यान से समझना है कैसे कैसे हम इसे फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, तो निवेशी प्रतिबाधा को जब भी इंपिडेंस नाम आ जाए तो आपको किससे रिप्रेजेंट करना, जेड से, और निवेशी कह रहा तो इनपुट लगा देना। ठीक है, और जैसे एक चीज बताऊं, जेड इंपिडेंस बिल्कुल रेजिस्टेंस का भैया ही हुआ है। तो अभी मैंने रेजिस्टेंस के लिए आपको एक फॉर्मूला बता के आया था, क्या फॉर्मूला था, R is equal to V upon I, ये था ना। बस आर की जगह तुम्हें जेड ले लेना है और यहाँ पे इनपुट, और यहाँ पे वी की जगह वी वन ले लेना और आई की जगह आई वन ले लेना। मैंने ये वन और वन इस वजह से ले क्योंकि ये इनपुट का काम करते हैं, वी वन और आई वन किसका काम करते हैं, इनपुट का। आर की जगह जेड यानी कि इंपिडेंस का काम कर रहा है इन इस वजह से। तो यहाँ से क्या हो जाएगा हमारा जेड इन का फॉर्मूला, जल्दी से बताओ, V one upon I one हो जाएगा। ये वाली बात क्लियर होगी सभी को? ठीक है, ये रफ पेपर पे एक साइड में लिख लेना, मतलब इस तरीके से आया ये। ठीक है, ये वाली बात क्लियर होगी, जल्दी जल्दी से बताओ मुझे, क्या आप सभी को यहाँ तक क्लियर हो गया? ठीक है, अब कुछ नहीं करना, इक्वेशन फर्स्ट ले लो। इक्वेशन फर्स्ट की वैल्यू कितनी थी, Z in is equal to equation first V one की वैल्यू कितनी थी, जरा बताना मुझे, वी वन की वैल्यू कितनी थी? वी वन की वैल्यू थी H one one I one plus H one two V two upon, यहाँ पे क्या है हमारा यो आई वन है, और जेड इन को हम कैसे लिख लेंगे, अलग अलग लिख लो, H one one I one upon I one plus H one two V two upon I one, ऐसे लिख सकते हैं ना। इससे ये कट हो जाएगा तो जेड इन की वैल्यू कितनी आ जाएगी अगर हम देखने लगे यहाँ से, H one one plus H one two V two upon I one, ये इक्वेशन आ गई हमारे पास में। एक बार जल्दी से कमेंट करके बताओ यहाँ तक सभी को क्लियर है मेरी बात। इसे इक्वेशन नंबर थर्ड कह देना, क्या कह देना, इक्वेशन नंबर थर्ड कह देना। जल्दी से बताओ, कोई दिक्कत समस्या तो ना है?
अब मुझे क्या काम करना रहेगा, मुझे किसी ना किसी तरीके से V two upon V one की वैल्यू अगर कहीं से मिल जावे, ठीक है, क्या मिल जावे V two upon V one की। अच्छा सॉरी, यहाँ पे ये क्या है हमारा आई वन है भाई, ये आई वन है, इसे इक्वेशन नंबर थ्री कह दो। अगर किसी ना किसी तरीके से ये वाली वैल्यू मुझे मिल जावे कहीं से V two upon I one, तो मैं यहाँ पर उठा कर रख दूंगा। और यहाँ से उठाने के लिए मुझे सबसे पहला क्या करना पड़ेगा, मुझे अपने सर्किट में जाना पड़ेगा। सर्किट में जाने के लिए मैं क्या काम करूँगा उस चीज़ को समझो भाई। अभी मेरा मान लो ये इस तरीके का सर्किट बनाया था मैंने, ठीक है, इस तरीके का मैंने सर्किट बनाया था, मान लो कुछ इस तरीके का सर्किट था और ए इस तरीके का था हमारा, ठीक है, प्लस माइनस इस तरीके से। यहाँ पे हमारा क्या आ गया I one, ये था we one, और हमारा यहाँ पर क्या था, ये हो गया प्लस माइनस, और यहाँ पर क्या था आई टू, और ये क्या था we to. बस यहाँ पे आपको एक लोड रेजिस्टेंस और लग रहा था आर एल। तो ध्यान से समझना मेरी बात को, एक फॉर्मूला होता है, अभी आपको बता के आया था मैं, R is equal to V upon I, V upon I. अब जब आप लोड रेजिस्टेंस आर की जगह तो इसे रखोगे आर एल को, कैसे रखोगे आर एल को, और हमेशा लोड रेजिस्टेंस कुछ ना कुछ घटाने का काम करता है, क्योंकि लोड बढ़ेगा तो करंट वरंट घटाने का काम करता है, इस वजह से क्या लेते हैं माइनस लेते हैं। इस वी की जगह ये आउटपुट में लग रहा तो यहाँ पे क्या लेंगे we to, और ये आई आई में लग रहा तो यहाँ पे क्या लेंगे आई टू। जल्दी से बताओ यहाँ तक क्लियर हो गया सभी को। अगर मैं यहाँ से आई टू की वैल्यू निकालने लगूँ तो क्या आएगी मेरे पास में वैल्यू, आई टू की वैल्यू आ गई minus V two by R L. एक बार कमेंट करके बताओ ये वाली बात समझ में आ गई सभी को, जल्दी से बताओ। ये आई टू की वैल्यू मेरी ये वाली आ गई, और इसे मैं कह देता हूँ इक्वेशन नंबर फोर। यहाँ तक क्लियर है सभी को। अब एक काम करो, इक्वेशन सेकंड ले लो, by equation second. Equation second क्या थी हमारे पास, इक्वेशन सेकंड थी शायद I two is equal to, देख लेते हैं अभी एक बार क्या थी, I two is equal to H, I two is equal to H two one I one plus H two two V two, ये थी। अब जैसे ही ये आई टू की वैल्यू यहाँ पर पुटअप करोगे यहाँ पर, तो ये रख दिया हमने V two by R L is equal to H two one I one plus H two two V two. मेरा मुख्य उद्देश्य है किसी न किसी तरीके से V two by I one की वैल्यू निकालना। तो मैं क्या काम करूँगा, इस वाले इस वाले जो ये दिखाई दे रहा है ना, ये वाला we to, इसे क्या देखो, इस वाले इस वाले को इधर ले जाओ। मैं जैसे इधर उठा के ले जाऊंगा इसे, तो आप देखोगे ये बन गया H two two V two minus V two by R L is equal to क्या बना यहाँ पे, H two one I one ये बना। और यहाँ से किसकी वैल्यू कॉमन ले लो, वी टू की, तो H two two minus one upon R L is equal to H two one I one, ये टर्म्स आई। मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, V two upon I one की, तो आई वन गया इसके, इसके डिवाइड में V two by I one और is equal to क्या बना यहाँ से, H two one upon H two two minus के वन अपॉन आर एल। एक बार जल्दी से कमेंट करके बताओ यहाँ तक की बात सबको क्लियर होगी यहाँ तक, जल्दी से बताओ क्या यही वैल्यू आ रही है सभी की, जल्दी से बताओ क्या सभी की यही वैल्यू आ रही है। ठीक है, इस V two by V one की वैल्यू को इक्वेशन थर्ड में रख दो, putting these value, these value in equation third, equation third. तो Z in is equal to H one one plus H one two, H one two और इसकी V two by V one की वैल्यू कितनी आई है हमारे पास, H two one upon H two two minus one upon R L. किसी चीज़ की कोई दिक्कत समस्या तो नहीं है, एक बार चेकआउट करके ले लो यहाँ से, कोई किसी प्रकार से हमारी डिजिट गलत तो नहीं आई है। यहाँ से थोड़ी गड़बड़ आ रही है, एक बार चेक कर लेते हैं भाई, यहाँ से इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं यहाँ से, क्योंकि एक टर्म्स में यहाँ पर गड़बड़ है कुछ। क्या गड़बड़ है देखो एक बार ध्यान से, इस चीज़ को ध्यान देना पड़ेगा भाई, ये क्योंकि ये इधर आने के बाद में माइनस का ही होता, ठीक है। तो एक काम करो, इस वाले टर्म्स को इधर भेज दो, minus H two one I one और इज इक्वल टू इस वाले टर्म्स को इधर ले आओ और उठा कर H two two V two minus minus का हो गया plus V two by R L, R L ये बना। तो minus H two one I one इधर से एल वी टू कॉमन ले लो तो H two two plus one upon R L ये बना हमारा। तो यहाँ से अब किसकी वैल्यू निकालनी है, V two upon I one की, इसे इधर ई एस के डिवाइड में, तो minus H two one upon H two two plus one upon R L is equal to V two upon I one, इस तरीके से। तो V two upon I one की वैल्यू को यहाँ रखो, putting, these value these value in equation third, in equation third, तीसरी वाली इक्वेशन में रख दो वहां पर उठाकर। तो Z in is equal to हो गया हमारा H one one plus H one two और V two upon V one की वैल्यू, ये वाली वैल्यू पूरी की पूरी उठा लो, minus H two one upon H two two plus one upon R L, ये, और ये माइनस यहाँ क्या कर देगा, प्लस कर देगा। तो Z in is equal to H one one minus H one two H two one upon H two two plus one upon R L. ठीक है, ये हमारा एक इनपुट इम्पिडेंस का पहला डेरिवेशन आ गया है, यानी कि इनपुट इम्पिडेंस आ गया। जल्दी से बताओ यहाँ तक क्लियर है सभी को? जल्दी बताओ यहाँ तक क्लियर है सभी को? अब करंट गेन निकाल लेंगे भैया हम, क्या निकाल लेंगे, करंट गेन निकाल लेंगे। ठीक है, एक तो आ गया हमारा, चलो आगे चले भाई, यहाँ तक का नोट कर लिया क्या सभी ने? बहुत बढ़िया, चलो आगे बढ़ते हैं। अब निकालते हैं करंट गेन। क्या निकालते हैं दूसरे नंबर पर, करंट गेन, इसे बोलते हैं धारा लाभ। क्या बोलते हैं भाई, धारा लाभ। धारा लाभ कैसे निकाल लेंगे? धारा लाभ का एक फॉर्मूला होता है ए आई is equal to ऊपरली साइड में आउटपुट और निचली साइड में इनपुट। आउटपुट तो है वी टू, इनपुट है आई वन। ठीक है भाई, क्लियर है यहाँ तक का? अच्छा एक बात बताओ, इक्वेशन सेकंड क्या थी हमारे पास? Equation second, equation second, equation second थी I two is equal to H two one I one plus H two two V two. और इक्वेशन फोर क्या थी हमारे पास? इक्वेशन फोर थी हमारे पास, आई थी हमारे पास I two is equal to minus V two by R L, शायद ये आई थी हमारे पास में, आई थी ना आई थी। अब यदि मैं क्या काम करूँगा, इस, आ, इसकी थोड़ी सी यहाँ से वैल्यू निकाल लो, किसकी, यहाँ से इसकी वैल्यू निकाल लो वी टू की, ये चला गया यहाँ पर, तो we two is equal to हो गया minus I two R L, ये आएगा ना आई टू आर एल, तो वी टू की वैल्यू को यहाँ पर रख दो, तो बाई इक्वेशन फोर एंड टू इस वी टू की वैल्यू को उठाकर यहाँ पर रख दो, ये आई टू ऐसा कैसे, I two is equal to H two one I one plus H two two, ये वी टू की वैल्यू कितनी है यहाँ से उठा लो, minus I two R L, ये है हमारी वैल्यू, ये हम माइनस कर देगा, तो I two is equal to क्या आया हमारे पास, H two one I one minus H two two I two R L, I two R L, इसे इधर ले आओ, ये प्लस का हो जाएगा। तो प्लस का होते ही ये हमारे पास I two plus H two two I two R L is equal to H two one I one. ठीक है, अब यहाँ से अगर हम आई टू कॉमन ले लेंगे तो किसकी टर्म्स आ जाएगी, one plus H two two R L terms आ जाएगी। और यहाँ पे कितना आया, H two one I one. यहाँ से किसकी वैल्यू निकालने का मैं मुख्य उद्देश्य है हमारा I two upon I one की वैल्यू निकालना। तो इसके डिवाइड में भेज दो, आई टू ये रहा हमारा, आई वन ये रहा, और इधर क्या है एच टू वन, और नीचे क्या है one plus H two two R L, ये है हमारा। तो ये पूरी की पूरी वैल्यू इसमें वाली इक्वेशन में उठा कर रख दो, ये सारी की सारी वैल्यू यहाँ पे उठा कर रख दो। तो A I is equal to क्या आया हमारे पास, H two one one plus H two two R L. तो ये डेरिवेशन किसका निकल के आया है, किसका निकल के आया, करंट गेन का, धारा लाभ का। जल्दी से बताओ क्या आप सभी को यहाँ तक क्लियर हो गया ये? जल्दी से बताओ क्या आप सभी को यहाँ तक क्लियर हो गया? अब किसका निकाल लेंगे हम, वोल्टेज गेन का। किसका निकाल लेंगे, वोल्टेज गेन का। ठीक है, अब किसका निकाल लेंगे, वोल्टेज गेन का। चलें आगे, यस कर दो एक बार, सभी को क्लियर हो गया हो तो एक बार नोट कर लो यहाँ तक सभी। ठीक है जी, अब निकालते हैं कौन सा, वोल्टेज गेन। वोल्टेज गेन यानी कि वोल्टेज लाभ। वोल्टेज लाभ कैसे देखते हैं, वोल्टेज लाभ ऐसे देखते हैं, आउटपुट तो रखते हैं ऊपर, इनपुट रखते हैं नीचे, तो इसे एवी से रिप्रेजेंट करते हैं। एवी कहीं भी दिखाई दे वोल्टेज गेन होता है। आउटपुट का मतलब V2, इनपुट का मतलब V1। आउटपुट V2 में था ना और इनपुट V1 में था। ठीक है भाई, यहाँ तक क्लियर है। अच्छा एक बात बताओ, ए, एक अभी इनपुट इंपिडेंस की इक्वेशन क्या आई थी, Z in is equal to क्या था हमारे पास, V1 upon I one, ये था। अगर यहाँ से V1 की वैल्यू निकाल लूँ मैं, V1 की वैल्यू, तो यहाँ से क्या आएगा, Z in I one. ये V1 की वैल्यू को यहाँ पर पुटअप कर दूँ तो A V is equal to V two upon इसकी वैल्यू कितनी आ गई, Z in I one. मैंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि मुझे V two upon I one की वैल्यू पहले से ही पता है। तो A V is equal to, एक बार चेकआउट लो और जल्दी से मुझे इक्वेशन देख के बताओ क्या मैंने V two upon I one की वैल्यू निकाल ली थी, और निकाल ली थी तो वो कितनी थी वैल्यू, एक बार जल्दी से देखो। तो वो वैल्यू थी हमारी, कितनी वैल्यू थी जल्दी से चेक करो भाई।
V two upon I one की वैल्यू थी हमारी minus H two one upon H two two plus one upon R L, ये टर्म्स थी भाई, थी ना थी? जल्दी से बताओ। तो क्या करेंगे अब, ये वाला माइनस यहाँ पे बाहर आ जाएगा, तो A V is equal to आ गया माइनस के H two one upon Z in H two two plus one upon R L, ये टर्म्स थी। तो ये जो हमारी इक्वेशन निकल के आई है, ये किसकी इक्वेशन निकल के आई है, वोल्टेज गेन की। जल्दी से बताओ, कोई दिक्कत समस्या तो ना किसी को भी? तो ये तीनों टॉपिक हमने अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। क्या कर लिया है, ये तीनों पॉइंट अच्छे से हमने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। जल्दी से बताओ, यहाँ तक कोई दिक्कत समस्या तो ना किसी को भी? जल्दी से बताओ, यहाँ तक कोई दिक्कत समस्या तो ना है किसी को भी? ठीक है। तो इसके आगे का सेकंड पार्ट रह गया इसका h parameter का, इसका फर्स्ट पार्ट हमने ऑलमोस्ट खत्म कर लिया है, कल ये टॉपिक यहाँ पे खत्म हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद मैं आपको जो टॉपिक कराऊंगा वो कराऊंगा फीडबैक का, और इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे, आपको पीडीएफ मैं एप्लीकेशन पे अपलोड कर दूंगा, वहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अच्छा, जोन से दिन आपकी लाइव क्लासेस नहीं रहती है, आपको वो वाली लाइव क्लासेस जो है ना, उस सेम क्लासेस वीडियो वाले सेक्शन में, एप्लीकेशन के वीडियो वाले सेक्शन में वहां पे मिल जाती है, आप वहां से भी ले ला करो, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, ऑल द बेस्ट सभी को।